ओम शांति। आज 10 दिसंबर 2023 है। जीवन में अनेक प्रकार के परिस्थितियाँ, समस्याएं आते रहते हैं। हम परिस्थितियों को सहजता से भी पार करते हैं, लेकिन कई बार हम उलझ भी जाते हैं कई समस्याओं पर। आज का Slogan एक विशेष विधि बता रहे हैं कि कैसे एक सेकंड में हम परिस्थितियों से पार हो सकते हैं। आइए इस बात को आज के Slogan से जान लेते हैं। ज्ञान योग की लाइट माइट से संपन्न बनो तो किसी भी परिस्थिति को सेकंड में पार कर लेंगे। ज्ञान है लाइट और योग है माइट। ज्ञान लाइट यानी रोशनी। जब हम आत्मा के बुद्धि के अंदर ज्ञान का प्रकाश भर लेते हैं तो उसे दिव्य बुद्धि कहा जाता है और उस दिव्य बुद्धि के द्वारा किसी भी परिस्थिति में कोई भी समस्या क्यों ना हमारे सामने आए, वो समस्या, वो परिस्थिति अंधकार का प्रतीक है। उस अंधकार में अपनी उस दिव्य बुद्धि द्वारा यानी ज्ञान के रोशनी, ज्ञान के लाइट द्वारा उन अंधकारों के बीच में लाइट जगा सकते हैं और उसे स्पष्ट रूप से देख पाते हैं क्या परिस्थिति है, क्यों आई और कैसे उसे पार करना है। जिस तरह से अंधकार के समय हम लाइट ऑन कर लेते हैं तो एक सेकंड में जैसे ही लाइट ऑन हो जाती है तो अंधकार होते हुए भी सब कुछ उस लाइट के माध्यम से स्पष्ट दिखाई देता है, कहाँ क्या रखा है, रास्ता कहाँ है, कैसे जाना है। और लाइट की आवश्यकता तब पड़ती है जब अंधकार हो। तो ज्ञान रूपी प्रकाश, ज्ञान रूपी लाइट हमारे बुद्धि में हो, धारण किए हुए हो, तो परिस्थितियों रूपी अंधकार के बीच में हम स्पष्ट रूप से सब कुछ देख पाते हैं। योग है माइट, माइट अर्थात शक्ति, और शक्ति के माध्यम से जो कुछ हमने लाइट के आधार से, ज्ञान यानी समझ के आधार से जो कुछ दिखाई दिया, चाहे वो कठिन मार्ग नज़र आ रहा है, ऊंची दीवार नज़र आ रहे हैं लाइट के माध्यम से जो देख पा रहे हैं, तो उस कठिन मार्ग पर चल पाने की शक्ति योग के माइट द्वारा हमारे को मिलता है। तो इसीलिए ज्ञान की लाइट भी चाहिए और योग के माइट भी चाहिए, ताकि परिस्थिति सेकंड में पार कर सके। अगर लाइट हो, सब कुछ समझ में आ रहा है, क्या कहाँ पर है, कठिन कौन सा है, सहज कौन सा है, मार्ग कौन सा है, परंतु माइट ना हो, तो उस राह पर हम चल नहीं पाएंगे, कठिन मार्ग को हम पार नहीं कर पाएंगे सेकंड में। इसीलिए ज्ञान और योग की लाइट माइट को हमें जीवन में धारण करना होगा ताकि सेकंड में कोई भी परिस्थिति को, कैसे भी समस्या हो, उसे पार कर सके। जिसे एक सेकंड में स्विच ऑन करते हैं तो लाइट फैल जाते हैं, एक सेकंड में लाइटर ऑन करते हैं तो गैस जग जाता है। उसी प्रकार से लाइट और माइट अर्थात ज्ञान और योग की शक्ति हमारे अंदर पहले से ही हो तो एक सेकंड में कोई भी परिस्थिति को पार कर सकते हैं। ओम शांति।